जय श्री कृष्णा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग में व्यस्त होंगे, समर गार्डनिंग का मज़ा ले रहे होंगे। समर्स में जो है गार्डनिंग करने का भी अपना ही एक अलग मज़ा है। पौधों की केयर करनी होती है, उनमें पानी देने का बहुत ध्यान रखना होता है। लेकिन समर गार्डनिंग में बहुत से लोग ये सोचते हैं कि समर्स में हम गार्डनिंग नहीं कर सकते, पौधे मर जाते हैं, टेरेस पर हम गार्डनिंग नहीं कर सकते। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में टेरेस पर ही गार्डन बना हुआ है और कितने अच्छे अच्छे फ्लावर्स यहाँ पर खिले हुए हैं, कितने अच्छे अच्छे प्लांट्स खिले हुए हैं और सारे हरे भरे हैं। इसकी थोड़ी सी केयर कीजिए तो ये आसानी से आपके गार्डन में ग्रो होते रहेंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वैसे आज का हमारा टॉपिक किस तरीके से समर में गार्डनिंग करें ये नहीं है। आज का हमारा टॉपिक है purslane. Purslane की आप किस तरीके से समर में केयर कर सकते हैं और उससे ढेर सारी कलियाँ, ढेर सारे फ्लावर्स ले सकते हैं। समर सीज़न का ये सबसे बेस्ट प्लांट है। इस प्लांट को अगर आपने समर में नहीं लगाया तो फिर आपके गार्डन में फ्लावर्स दिखेंगे ही नहीं। सबसे ज़्यादा फ्लावर प्रोड्यूस करने वाला ये प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये प्लांट ग्रो होता है। छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी बड़ी आसानी से चल जाती है। समर्स में अगर आप अपने इस प्लांट को अगर पानी कम भी देते हैं, एक दिन भूल भी जाते हैं, तो भी ये प्लांट आपसे कभी कोई शिकायत नहीं करता है, कभी स्ट्रेस में नहीं जाता। एक दिन छोड़ के भी अगर आप इसको समर्स में पानी देंगे तो ये बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करेगा। इसको पानी थोड़ा रुक के देंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हम इसकी सॉइल मिक्स, इसकी केयर, इसको आप नर्सरी से लाते हैं या कहीं से भी कटिंग करके लेके आते हैं तो किस तरीके से लगाना है, किस तरीके से इसकी केयर करनी है, फर्टिलाइज़र, पेस्ट अटैक सबके बारे में बात करेंगे। ओवरऑल ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स कैसे ले सकते हैं उस पर भी बात करेंगे। मैं किस तरीके से इसकी केयर करती हूँ ओरली मैं इसमें बताने वाली हूँ वीडियो में। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच पाए और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। फ्रेंड्स purslane को मैं बता ही चुकी हूँ कि एक सक्यूलेंट प्लांट है। सक्यूलेंट से बहुत सारे लोग समझते हैं कि जो शो पीस होते हैं वो नहीं, सक्यूलेंट वेराइटी के बहुत सारे प्लांट्स होते हैं जो एक प्लांट यानी कि बड़े पौधे के रूप में भी होते हैं, छोटी ग्रास के रूप में भी होते हैं। जैसे कि ये है, ये ग्रास के रूप में एक ग्रास की वैरायटी ही है और सक्यूलेंट की वैरायटी भी है, तो दोनों का मिक्सचर है ये। तो आपको अपने प्लांट के नेचर को समझना चाहिए। जब भी आपको उसकी केयर करनी है तो पहले आपके उसके नेचर को समझिए कि किस तरीके का ये प्लांट है, किस मौसम में किस तरीके से सिम्टम्स दिखा रहा है, कम पानी देने पर ये किस तरीके से ट्रीट कर रहा है आपके साथ, यानी कि आपको क्या शो हो रहा है उस प्लांट से, ज़्यादा पानी देने पर इसके साथ क्या हो सकता है वो देखिए। आप अपने प्लांट के नेचर को समझिए सबसे पहली बात।
दूसरी बात, आप नर्सरी से या कोई भी कटिंग लेकर के आते हैं, जब भी आप उसको लगाएँ तो एक दिन आप शेड एरिया में रख सकते हैं। purslane की बात कर रही हूँ मैं, purslane को आप एक दिन शेड एरिया में रख सकते हैं, नेक्स्ट डे आप डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। आप सेम डे भी सनलाइट में रख सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट कटिंग चलने के चांसेस, अगर आप कहीं से कटिंग लाए हैं, आपने इतनी मेहनत करी है, तो थोड़ी सी सिक्योरिटी बनती है, तो आप एक दिन का उसमें शेड एरिया का गैप ले लीजिए, उसके बाद फुल सनलाइट में रखिए। आप डायरेक्ट सनलाइट में भी लगा के रखेंगे कोई भी purslane का प्लांट तो भी चल जाएगा। purslane में बहुत सारे कलर वेराइटीज़ आते हैं, आप कोई सा भी लेके आ सकते हैं। नर्सरी से प्लांट खरीदें तो एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, उसके जो प्लांट की रूट्स है, रूट बॉल है, उसको ज़रूर चेक करें, उसमें फंगस ना हो, वो प्लांट सड़ गल ना रहा हो, सड़न गलन अगर हो रही है तो प्लांट ना खरीदें। तो इस तरीके से थोड़ी सी जानकारी अगर हो जाती है तो प्लांट खरीद के लाते हैं तो वो मरता नहीं है। फ्रेंड्स, purslane को जब आप नर्सरी से लेके आए हैं तो उसे आप कहाँ प्लेस करेंगे, तो फुल सनलाइट में ही प्लेस करना है, लेकिन जहाँ पर आपको उस प्लांट को लगा के रखना है आप वहीं प्लेस पर ले जाके रख दीजिए, तो उसको थोड़ा फ्रेंडली माहौल मिलेगा कि हाँ मुझे अब यहीं रहना है, वो प्लांट भी समझ जाएगा। बट क्योंकि वो लिविंग थिंग है इसलिए मैं ये बात आपको बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स, purslane को जहाँ आपको रखना है वहीं ला करके रखिए। उसके बाद आप दो तीन दिन बाद उसे रिपोर्ट या ट्रांसप्लांट कर दीजिए, आपको जैसा भी करना है। सॉइल मिक्स की अगर हम बात करें तो सॉइल मिक्स आपको बनाना है, यहाँ पर सैंडी सॉइल इससे पसंद है। सक्यूलेंट अगर कोई प्लांट सक्यूलेंट की कैटेगरी में आता है तो उसकी सॉइल हमेशा सैंडी सॉइल बनेगी, उसमें आप कंकड़ पत्थर ज़रूर ऐड करें मिट्टी में। ड्रेनेज सिस्टम अगर आप गमले में लगा रहे हैं तो ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा कंकड़ पत्थर का यूज़ करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रहेगा मिट्टी का और गमले में से पानी बह के निकल जाएगा। सबसे ज़्यादा ड्रेनेज सिस्टम सही होना चाहिए मानसून में purslane के लिए, क्योंकि purslane ज़्यादातर ख़राब होता है मानसून में और विंटर में, क्योंकि विंटर में वो अपनी ब्रांचेस में ज़्यादा पानी स्टोर करके रख लेता है। सक्यूलेंट वैरायटी के प्लांट अपने अपने पत्तों में और अपनी जो स्टेम होती है उसमें बहुत सारा पानी स्टोर करके रखते हैं। रूट्स में वो इतना स्टोर नहीं करते जितना वो स्टेम में और अपनी पत्तियों में स्टोर करते हैं। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। फ्रेंड्स, purslane बहुत ही बढ़िया वैरायटी का प्लांट है, कम पानी में चलने वाला प्लांट है, समर सीजन के लिए सबसे बेस्ट है। अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फूल चाहिए तो ये प्लांट ज़रूर लेकर के आइएगा। तो यहाँ पर मैं सॉइल मिक्स का रेशो बता देती हूँ। आधा गोबर का खाद, आधा आप गार्डन सॉइल ले लीजिए और उतनी ही बराबर मात्रा में सैंड और कंकड़ पत्थर ऐड कीजिए कुल मिला के, ठीक है। तो तीनों का रेशो बराबर होना चाहिए। purslane में फंगिसाइड ज़रूर डालें, हल्दी, दालचीनी या काली मिर्च का पाउडर अगर आप ऑर्गेनिकली जाना चाहते हैं। लेकिन अगर आप ऑर्गेनिकली जाना चाहते हैं तो एक प्रोडक्ट और है जिसे हम ट्राइकोडर्मा कहते हैं। आप एक दिन उसको खाद में मिक्स करके रख दीजिए और उसमें पानी दे दीजिए, हल्का सा मॉइस्ट कर दीजिए, फिर उसको ऐड कीजिए मिट्टी में। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट भी ऐड कर सकते हैं, वो भी ऑर्गेनिकली है, मार्केट में मिल जाता है, जहाँ पर भी ये जो शॉप्स होती हैं उन पर अवेलेबल है। और अगर आप फंगिसाइड अगर अदर चाहते हैं केमिकली तो साफ फंगिसाइड बेस्ट है, आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। अब प्लांट को लगाना कैसे है तो फ्रेंड्स इसकी जो स्टेम्स होती हैं वो ही खास होती हैं, उनको आप थोड़ा ऊपर की तरफ रखिए मिट्टी से। ऐसा ना हो कि सारे के सारे स्टेम्स को मिट्टी में दबा देंगे तो फिर उसको रीग्रो होने में समय लगेगा, वो ज़्यादा गलने लग जाता है। फ्रेंड्स अब आपको ये करना है कि फर्टिलाइज़र कब देना है। फर्टिलाइज़र आपको देना है कम से कम 20 दिन बाद, जब प्लांट को आप लगा देते हैं, कटिंग को लगा देते हैं तो 20 से 25 दिन बाद ही आप उसमें फर्टिलाइज़र दीजिए। फ्रेंड्स मैं purslane में डीएपी का भी यूज़ करती हूँ, महीने में एक बार चार से पाँच दाने मैं इसकी मिट्टी में दबा देती हूँ, उससे फ्लावरिंग बहुत अच्छी और बड़ी साइज़ के फूल खिलते हैं। सिर्फ केमिकल इसी का यूज़ करती हूँ, बाकी तो जो कंपोस्ट है, काउडंग कंपोस्ट, किचन कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट, आप इन तीनों में से किसी भी कंपोस्ट को पंद्रह दिन में एक बार इसमें अप्लाई कीजिए। गर्मियाँ हैं इसलिए पंद्रह दिन बता रही हूँ, विंटर सीज़न होता तो सेवन डेज़ में, लेकिन विंटर सीज़न में ये प्लांट ज़्यादा सर्वाइव नहीं करता है, मरता नहीं है लेकिन ये ज़्यादा फ्लावर प्रोड्यूस नहीं करता है। अब इसके फ्लावर प्रोड्यूस करने का समय आ गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा प्लांट किस कंडीशन में, अगर आपका प्लांट इस कंडीशन में है तो इसे आप डीएपी दे दीजिए, उसके बाद तीन चार दिन बाद की गैप के बाद आप इसमें कंपोस्ट ऐड कर दीजिए। फिर देखिए इसमें कितनी भर भर के फ्लावरिंग होगी। मैं अपने चैनल पर वो वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी और जैसे जैसे मैं अपने प्लांट में फर्टिलाइज़र देती जाऊँगी, डीएपी दूंगी तो भी आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी, कंपोस्ट दूंगी तो भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो उस वीडियो को देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी वो वीडियो आप तक डायरेक्टली पहुँच पाएगा। फ्रेंड्स अगर पेस्ट अटैक की बात करें तो इसके ऊपर वाइट फ्लाइज का अटैक होता है, वो भी ऑफ सीजन में। अभी सीजन है तो अभी इसके ऊपर इतना अटैक नहीं होगा, लेकिन बाय चांस अगर आपको वाइट फ्लाइज इसके ऊपर दिखती है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे हफ्ते में एक बार, यानी कि संडे टू संडे या जैसा भी आपको सही लगे, दस दिन में, सात दिन में एक बार, आठ दिन में एक बार इसके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए। नीम ऑयल के स्प्रे के अलावा आप और भी चीज़ें स्प्रे कर सकते हैं, उसका वीडियो मेरे चैनल पर है, जाके सर्च कीजिएगा, देखिएगा। और भी बहुत सारे स्प्रे हैं। अभी कुछ समय पहले मैंने मैजिकल स्प्रे वीडियो अपलोड किया था, जिसमें एक ऐसा स्प्रे बनाया था मैंने जो आप सारे प्लांट्स पे कर सकते हैं, fruits plant, vegetable plants, indoor outdoor flowering plant, सब तरीके के प्लांट पर वो मैजिकल स्प्रे आप कर सकते हैं। उससे कोई कीड़ा आपके पौधे को छुएगा भी नहीं। तो ये तो था वीडियो purslane पे। इससे रिलेटेड अगर आप मुझसे और कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछेगा, मैं ज़रूर आंसर करूंगी। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन और पर प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।